मेरे प्यारे हमवतनों, नमस्कार। आज हम एक बार फिर Mann Ki Baat के लिए एक साथ जुड़ रहे हैं। दो दिन बाद दिसंबर का महीना भी शुरू हो रहा है और दिसंबर आते ही साइकोलॉजिकली हमें ऐसा ही लगता है कि चलिए भाई, साल पूरा हो गया। ये साल का आखिरी महीना है और नए साल के लिए ताने-बाने बुनना शुरू कर देते हैं। इसी महीने नेवी डे और आर्म्ड फोर्सेस फ्लैग डे भी मुल्क मनाता है। हम सबको मालूम है 16 दिसंबर को 1971 की जंग का गोल्डन जुबली साल भी मुल्क मना रहा है। मैं इन सभी मौक़े पर मुल्क के सलामती दस्तों को याद करता हूँ, अपने बहादुरों को याद करता हूँ और ख़ास तौर से ऐसे बहादुरों को जन्म देने वाली बहादुर माओं को याद करता हूँ। हमेशा की तरह इस बार भी मुझे नमो ऐप पर, माई जीओवी पर आप सबके ढेर सारे मशवरे भी मिले हैं। आप लोगों ने मुझे अपने कुनबे का एक हिस्सा मानते हुए अपनी ज़िंदगी के सुख-दुख भी शेयर किए हैं। इसमें बहुत सारे नौजवान भी हैं, तलबा व तालिबात हैं। मुझे वाकई बहुत अच्छा लगता है कि Mann Ki Baat का हमारा एक कुनबा लगातार बड़ा तो हो ही रहा है, मन से भी जुड़ रहा है और मकसद से भी जुड़ रहा है और हमारे गहरे होते रिश्ते हमारे अंदर लगातार मुस्बत फ़िक्र की एक लहर पैदा कर रहे हैं। मेरे प्यारे हमवतनों, मुझे सीतापुर के ओजस्वी ने लिखा है कि अमृत महोत्सव से मुताल्लिक़ मुबाहिस उन्हें खूब पसंद आ रहे हैं। वो अपने दोस्तों के साथ Mann Ki Baat सुनते हैं और तहरीक आज़ादी के बारे में काफ़ी कुछ जानने की, सीखने की लगातार कोशिश कर रहे हैं। साथियों, अमृत महोत्सव सीखने के साथ ही हमें मुल्क के लिए कुछ करने की भी तरगीब देता है। और अब तो मुल्क भर में आम लोग हों या हुकूमतें, पंचायत से लेकर पार्लियामेंट तक अमृत महोत्सव की गूंज है और लगातार इस महोत्सव से मुताल्लिक़ प्रोग्रामों का सिलसिला चल रहा है। ऐसा ही एक दिलचस्प प्रोग्राम पिछले दिनों दिल्ली में हुआ। आज़ादी की कहानी बच्चों की ज़बानी। प्रोग्राम में बच्चों ने तहरीक आज़ादी से मुताल्लिक़ वाक़यात को पूरे जज़्बे से पेश किया। ख़ास बात यह भी रही कि इसमें भारत के साथ ही नेपाल, मॉरिशस, तंजानिया, न्यूजीलैंड और फिजी के स्टूडेंट्स भी शामिल हुए। हमारे देश का महारत्न ओएनजीसी, ओएनजीसी भी कुछ अलग तरीके से अमृत महोत्सव मना रहा है। ओएनजीसी इन दिनों ऑयल फील्ड्स में अपने स्टूडेंट्स के लिए स्टडी टूर का इनेकाद कर रहा है। इन टूर्स में नौजवानों को ओएनजीसी के ऑयल फील्ड ऑपरेशंस की जानकारी दी जा रही है। मकसद ये है कि हमारे उभरते इंजीनियर तामीर मुल्क की कोशिशों में पूरे जोश और जुनून के साथ हाथ बटा सकें।
साथियों, आज़ादी में अपनी कबायली बिरादरी के ताउन को देखते हुए मुल्क ने कबायली इफ्तिखार हफ्ता भी मनाया है। देश के अलग-अलग हिस्सों में इससे मुतालिक प्रोग्राम भी हुए। अंडमान निकोबार जज़ायर ग्रुप में जारवा और ओंगे ऐसी कबायली बिरादरियों के लोगों ने अपनी सकाफत का बराह रास्त मुजाहिरा किया। एक कमाल का काम हिमाचल प्रदेश में ऊना के मिनिएचर राइटर राम कुमार जोशी जी ने भी किया है। उन्होंने पोस्टेज स्टैम्प्स पर ही, यानी इतने छोटे पोस्टेज स्टैम्प पर नेताजी सुभाष चंद्र बोस और साबिक वज़ीर आज़म लाल बहादुर शास्त्री जी के अनोखे स्केच बनाए हैं। हिंदी में लिखे राम लफ्ज़ पर उन्होंने स्केच तैयार किए, जिसमें इख्तिसार में दोनों अजीम शख्सियतों की बायोग्राफी को भी नक्श किया गया है। मध्य प्रदेश के कटनी से भी कुछ साथियों ने एक यादगार दास्तान गोई प्रोग्राम की जानकारी दी है। इसमें रानी दुर्गावती की बेमिसाल बहादुरी और कुर्बानी की यादें ताज़ा की गई हैं। ऐसा एक प्रोग्राम काशी में हुआ। गोस्वामी तुलसीदास, संत कबीर, संत रविदास, भारतेंदु हरिश्चंद्र, मुंशी प्रेमचंद और जयशंकर प्रसाद जैसी अजीम शख्सियात के एजाज़ में तीन दिनों के जश्न का इनेकाद किया गया। अलग अलग ज़मानों में इन सभी का मुल्क की अवामी बेदारी में बहुत बड़ा किरदार रहा है। आपको ध्यान होगा, Mann Ki Baat के पिछले एपिसोड्स के दौरान मैंने तीन मुसाबकों का जिक्र किया था, कंपटीशन की बात कही थी। एक हुब्बुल वतनी के नगमे लिखना, हुब्बुल वतनी से मुताल्लिक़, तहरीक आज़ादी से मुताल्लिक़ वाक़यात की रंगोली बनाना और हमारे बच्चों के मन में शानदार हिंदुस्तान के ख्वाब जगाने वाली लोरी लिखी जाए। मुझे उम्मीद है कि इन मुसाबकों के लिए भी आप ज़रूर एंट्री भी भेज चुके होंगे, मंसूबा भी बना चुके होंगे और अपने साथियों से बातचीत भी कर चुके होंगे। मुझे उम्मीद है बढ़ चढ़कर हिंदुस्तान के हर कोने में इस प्रोग्राम को आप ज़रूर आगे बढ़ाएंगे। मेरे प्यारे हमवतनों, इस गुफ्तगू से अब मैं आपको सीधे वृंदावन लेकर चलता हूँ। वृंदावन के बारे में कहा जाता है कि ये भगवान की मोहब्बत की रास्त शक्ल है। हमारे संतों ने भी कहा है, ये आशा धरी चित में, ये आशा धरी चित में, कहत जथा मति मोर, वृंदावन सुख रंग को, वृंदावन सुख रंग को, काहू न पायो और। यानी वृंदावन की अजमत हम सब अपनी अपनी सलाहियत के हिसाब से बताते ज़रूर हैं, लेकिन वृंदावन का जो सुख है, यहाँ का जो लुत्फ है, इसकी इंतहा कोई नहीं पा सकता। वो तो लामहदूद है। तभी तो वृंदावन दुनिया भर के लोगों को अपनी तरफ रागिब करता रहा है। इसकी छाप आपको दुनिया के कोने कोने में मिल जाएगी। मगरबी ऑस्ट्रेलिया में एक शहर है पर्थ। क्रिकेट का शौक रखने वाले लोग इस दुनिया से अच्छी तरह वाकिफ होंगे, क्योंकि पर्थ में अक्सर क्रिकेट मैच होते रहते हैं। पर्थ में एक सेक्रेड इंडिया गैलरी इस नाम से एक आर्ट गैलरी भी है।
ये गैलरी सवान वैली के खूबसूरत इलाके में बनाई गई है और ये ऑस्ट्रेलिया की एक शहरी जगत तारनी दासी जी की कोशिशों का नतीजा है। जगत तारनी जी वैसे तो हैं ऑस्ट्रेलिया की, पैदाइश भी वहीं हुई, परवरिश भी वहीं हुई, लेकिन तेरह साल से भी ज़्यादा अरसा वृंदावन में आकर के उन्होंने गुजारा। उनका कहना है कि वो ऑस्ट्रेलिया लौट तो गईं, अपने मुल्क वापस तो गईं, लेकिन वो कभी भी वृंदावन को भूल नहीं पाईं। इसलिए उन्होंने वृंदावन और उसके रूहानी जज्बे से जुड़ने के लिए ऑस्ट्रेलिया में ही वृंदावन खड़ा कर दिया। अपने हुनर को ही एक जरिया बना करके एक शानदार वृंदावन उन्होंने बना लिया। यहाँ आने वाले लोगों को कई तरह के फनपारों को देखने का मौका मिलता है। उन्हें भारत के सबसे ज़्यादा मशहूर तीर्थ मकामात वृंदावन, नवद्वीप और जगन्नाथपुरी की रिवायत और सकाफत की झलक देखने को मिलती है। यहाँ पर भगवान कृष्ण की ज़िंदगी से मुतालिक कई फनपारे भी पेश किए गए हैं। एक फनपारा ऐसा भी है जिसमें भगवान कृष्ण ने गोवर्धन पर्वत को अपनी छोटी उंगली पर उठा रखा है, जिसके नीचे वृंदावन के लोग पनाह लिए हुए हैं। जगत तारनी जी की ये अनोखी कोशिश वाकई हमें कृष्ण भक्ति की ताकत का दर्शन कराती है। मैं उन्हें इस कोशिश के लिए बहुत बहुत मुबारकबाद देता हूँ। मेरे प्यारे हमवतनों, अभी मैं ऑस्ट्रेलिया के पर्थ में बने वृंदावन के बारे में बात कर रहा था। ये भी एक दिलचस्प तारीख है कि ऑस्ट्रेलिया का एक रिश्ता हमारे बुंदेलखंड के झांसी से भी है। दरअसल झांसी की रानी लक्ष्मीबाई जब ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ कानूनी लड़ाई लड़ रही थी तो उनके वकील थे जॉन लैंग। जॉन लैंग बुनियादी तौर से ऑस्ट्रेलिया ही के रहने वाले थे। भारत में रहकर उन्होंने रानी लक्ष्मीबाई का मुकदमा लड़ा था। हमारी तहरीक आज़ादी में झांसी और बुंदेलखंड का कितना बड़ा तआवुन है, ये हम सब जानते हैं। यहाँ रानी लक्ष्मीबाई और झलकारी बाई जैसी बहादुर ख़वातीन भी हुईं और मेजर ध्यानचंद जैसे खेल रत्न भी इस इलाके ने मुल्क को दिए हैं। साथियों, बहादुरी सिर्फ जंग के मैदान में ही दिखाई जाए ऐसा ज़रूरी नहीं होता। बहादुरी जब एक अज़्म बन जाती है और इसका फ़रोग़ होता है तो हर इलाके में बेशुमार काम अंजाम पाने लगते हैं। मुझे ऐसी ही बहादुरी के बारे में मोहतरमा ज्योत्सना ने ख़त लिखकर बताया है। जालौन में एक रिवायती नदी थी, नून नदी। नून यहाँ के किसानों के लिए पानी का ख़ास ज़रिया हुआ करती थी, लेकिन धीरे धीरे नून नदी ख़त्म होने के दहाने पर पहुँच गई। जो थोड़ा बहुत वजूद इस नदी का बचा था, इसमें वो नाले में तब्दील हो रही थी। इससे किसानों के लिए सिंचाई का भी मसला खड़ा हो गया था। जालौन के लोगों ने इस सूरत हाल को बदलने का बीड़ा उठाया।
इसी साल मार्च में इसके लिए एक कमेटी बनाई गई। हजारों देही और मकामी लोग यकायक इस मुहिम से जुड़े। यहाँ की पंचायतों ने देही लोगों के साथ मिलकर काम करना शुरू किया और आज इतने कम वक्त में और बहुत कम लागत में ये नदी फिर से जिंदा हो गई है। कितने ही किसानों को इसका फायदा हो रहा है। जंग के मैदान से अलग बहादुरी की ये मिसाल हमारे हमवतनों की कुव्वत अज़्म को दिखाती है और ये भी बताती है कि अगर हम ठान लें तो कुछ भी नामुमकिन नहीं है। और तभी तो मैं कहता हूँ सबका प्रयास। मेरे प्यारे हमवतनों, जब हम नेचर की हिफाजत करते हैं तो बदले में फितरत हमें भी तहफ़्फ़ुज़ और सिक्योरिटी देती है। इस बात को हम अपनी ज़ाती ज़िंदगी में भी महसूस करते हैं और ऐसी ही एक मिसाल तमिलनाडु के लोगों ने बड़े पैमाने पर पेश की है। ये मिसाल है तमिलनाडु के तूतुकुड़ी ज़िले का। हम जानते हैं कि साहिली इलाकों में कई बार ज़मीन के डूबने का खतरा रहता है। तूतुकुड़ी में भी कई छोटे आइसलैंड और जजीरे ऐसे थे जिनके समंदर में डूबने का खतरा बढ़ रहा था। यहाँ के लोगों ने और माहिरीन ने इस कुदरती आफत का बचाव कुदरत के ज़रिए ही तलाश किया। ये लोग अब इन जजीरों पर पालमेरा के पेड़ लगा रहे हैं। ये पेड़ साइक्लोन और तूफानों में भी खड़े रहते हैं और ज़मीन की हिफाजत करते हैं। इनसे अब इस इलाके को बचाने का एक नया भरोसा जगा है। साथियों, कुदरत से हमारे लिए खतरा तभी पैदा होता है जब हम उसके तवाज़ुन को बिगाड़ते हैं या उसकी पाकीज़गी को तबाह करते हैं। कुदरत माँ की तरह हमारी परवरिश भी करती है और हमारी दुनिया में नए नए रंग भी भरती है। अभी मैं सोशल मीडिया पर देख रहा था, मेघालय में एक फ्लाइंग बोट की तस्वीर खूब वायरल हो रही है। पहली ही नज़र में ये तस्वीर हमें मुतवज्जो करती है। आप में से भी ज़्यादातर लोगों ने इसे ऑनलाइन ज़रूर देखा होगा। हवा में तैरती इस नाव को जब हम करीब से देखते हैं तब हमें पता चलता है कि ये तो नदी के पानी में चल रही है। नदी का पानी इतना साफ है कि हमें उसकी तह नज़र आती है और किश्ती हवा में तैरती हुई लगने लग जाती है। हमारे मुल्क में कई रियासतें हैं, कई इलाके हैं जहाँ के लोगों ने अपनी कुदरती विरासत के रंगों को संभाल कर रखा है। इन लोगों ने कुदरत के साथ मिलकर रहने का तर्ज़ हयात आज भी जिंदा रखा है। ये हम सब के लिए तरगीब है। हमारे आसपास जो भी कुदरती वसाइल हैं, हम उन्हें बचाएं, उन्हें फिर से उनकी असल शक्ल लौटाएं। इसी में हम सबका फ़ायदा है, दुनिया का फ़ायदा है। मेरे प्यारे हमवतनों, हुकूमत जब मंसूबे बनाती है, बजट खर्च करती है, वक्त पर मंसूबों को पूरा करती है, तो लोगों को लगता है कि वो काम कर रही है। लेकिन हुकूमत के बेशुमार कामों में तरक्की की बेशुमार स्कीमों के बीच इंसानी हमदर्दियों से मुतालिक बातें हमेशा एक अलग राहत देती हैं।
हुकूमत की कोशिशों से, हुकूमत की स्कीमों से कैसे कोई ज़िंदगी बदली, इस बदली हुई ज़िंदगी का तजुर्बा क्या है, जब ये सुनते हैं तो हम भी जज्बात से भर जाते हैं। ये दिल को इत्मीनान भी देता है और इस स्कीम के लोगों तक पहुंचाने की तरगीब भी देता है। एक तरह से ये रूहानी सुकून ही तो है और इसलिए आज Mann Ki Baat में हमारे साथ दो ऐसे ही साथी भी जुड़ रहे हैं जो अपने हौसलों से एक नई ज़िंदगी जीत कर आए हैं। उन्होंने आयुष्मान भारत योजना की मदद से अपना इलाज कराया और एक नई ज़िंदगी की शुरुआत की है। हमारे पहले साथी हैं राजेश कुमार प्रजापति, जिन्हें दिल की बीमारी, हार्ट का मसला था। तो आइए राजेश जी से बात करते हैं।
राजेश जी नमस्ते।
नमस्ते सर, नमस्ते।
आपकी राजेश जी बीमारी क्या थी? फिर किसी डॉक्टर के पास गए होंगे, मुझे जरा समझाइए। स्थानीय डॉक्टर ने कहा होगा, फिर किसी और डॉक्टर के पास गए होंगे, फिर आप निर्णय नहीं करते होंगे या करते होंगे, क्या क्या होता था?
जी मुझे हार्ट में प्रॉब्लम सर आ गई थी, मेरे सीने में जलन होती थी सर।
हम्म हम्म।
फिर मैंने डॉक्टर को दिखाया, डॉक्टर ने पहले तो बताया हो सकता बेटा तुम्हारे एसिड होगी, तो मैंने काफ़ी दिन एसिड की दवाई कराई, उससे जब मुझे फ़ायदा नहीं हुआ फिर डॉक्टर कपूर को दिखाया, तो उन्होंने कहा बेटा तुम्हारे जो लक्षण है उससे एंजियोग्राफी से पता चलेगा।
हम्म हम्म हम्म।
फिर उन्होंने रेफर किया मुझे श्री राममूर्ति में, उनसे मिले हम अमरीश अग्रवाल जी से, तो उन्होंने मेरी एंजियोग्राफी करी। फिर उन्होंने बताया कि बेटा ये तो तुम्हारी नस ब्लॉकेज है। तो हमने कहा सर ये किसमें कितना खर्चा आएगा? उन्होंने कहा कार्ड है आयुष्मान वाला जो पीएम जी ने बनवा के दिया। तो हमने कहा सर है हमारे पास है, और सारा इलाज उसी कार्ड से हुआ है सर।
हम्म हम्म।
और जो आपने ये बनाया है कार्ड बहुत ही अच्छी तरीके से आप गरीब आदमियों के लिए बहुत सहूलियत है इससे, और आपका कैसे मैं धन्यवाद करूं।
आप करते क्या है राजेश जी?
सर मैं इस समय तो प्राइवेट नौकरी करता हूं सर।
और आयु कितनी है आपकी?
मेरी उनचास साल है सर।
इतनी छोटी आयु में आपको हार्ट का ट्रबल हो गया?
हाँ जी सर, क्या बताएं आप।
आपके परिवार में भी पिताजी को या किसी माताजी को या इस प्रकार का पहले रहा है कि?
नहीं सर, किसी को नहीं था सर, ये पहला है हमारे साथ ही हुआ है।
ये आयुष्मान कार्ड भारत सरकार या कार्ड देती है, गरीबों के लिए एक बहुत बड़ी योजना है, तो ये आपको पता कैसे चला?
सर ये तो इतनी बड़ी योजना है, गरीब आदमी बहुत इससे बेनिफिट मिलता है, वो इतना खुश है सर। हमने तो हॉस्पिटल में देखा कि इस कार्ड से कितना लोगों को सहूलियत मिलती है। जब डॉक्टर से कहता कार्ड मेरे पास है सर, तो डॉक्टर कहता ठीक वो कार्ड लेके आइए, मैं उसी कार्ड से आपका इलाज कर दूंगा।
अच्छा, कार्ड न होता तो आपको कितना खर्चा बोला था डॉक्टर ने?
डॉक्टर साहब ने कहा तो बेटा इसमें बहुत सारा खर्चा आएगा बेटा, अगर कार्ड नहीं होगा। तो हमने कहा सर कार्ड तो है मेरे पास। तो उन्होंने कहा तुरंत आप दिखाइए, तो हमने तुरंत दिखाया, उसी कार्ड से सारा इलाज मेरा किया गया, मेरे एक पैसा नहीं खर्च हुआ, सारी दवाइयाँ भी उसी कार्ड से निकाली गई हैं।
तो राजेश जी आपको अभी संतोष है, तबीयत ठीक है?
जी सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद सर, और आपकी उम्र भी इतनी लंबी होगी, हमेशा सत्ता में ही रहे। हाँ, हमारे परिवार के लोग भी आपसे इतना खुश हैं, हम क्या कहें आपसे।
राजेश जी, आप मुझे सत्ता में रहने की शुभकामना मत दीजिए। मैं आज भी सत्ता में नहीं हूँ और भविष्य में भी सत्ता में जाना नहीं चाहता हूँ। मैं सिर्फ सेवा में रहना चाहता हूँ। मेरे लिए ये पद, ये प्रधानमंत्री, सारी चीजें ये सत्ता के लिए है ही नहीं भाई, सेवा के लिए है।
सेवा ही तो चाहिए हम लोगों को और क्या।
देखिए, गरीबों के लिए ये आयुष्मान भारत योजना ये अपने आप में,
जी सर बहुत बढ़िया चीज है।
लेकिन देखिए राजेश जी, आप हमारा एक काम कीजिए, करेंगे?
जी बिल्कुल करेंगे सर।
देखिए, होता क्या है कि लोगों को इसका पता नहीं होता है। आप एक जिम्मेवारी निभाइए, ऐसे जितने गरीब परिवार हैं आपके आसपास, उनको अपनी ये कैसे आपको लाभ हुआ, कैसे मदद मिली, ये बताइए
बिल्कुल बताएंगे सर।
और उनको कहिए कि वे भी ऐसा कार्ड बनवा लें, ताकि परिवार में पता नहीं कब क्या मुसीबत आ जाए। और आज गरीब दवाई के कारण परेशान रहे ये तो ठीक नहीं है। अब पैसों के कारण वो दवाई न ले या बीमारी का उपाय न करे तो ये भी बड़ी चिंता का विषय है। और गरीब को तो क्या होता है, जैसे आपको ये हार्ट का प्रॉब्लम हुआ तो कितने महीने तक आप काम ही नहीं कर पाए होंगे।
हम तो दस कदम नहीं चल पाते, जीना नहीं चढ़ पाते थे सर।
बस तो आप राजेश जी मेरे एक अच्छे साथी बनके जितने गरीबों को आप ये आयुष्मान भारत योजना के संबंध में समझा सकते हैं, वैसे बीमार लोगों की मदद कर सकते हैं। देखिए, आपको भी संतोष होगा और मुझे बहुत खुशी होगी कि चलिए भाई, एक राजेश जी की तबीयत तो ठीक हुई, लेकिन राजेश जी ने सैकड़ों लोगों की तबीयत ठीक करवा दी। ये आयुष्मान भारत योजना ये गरीबों के लिए है, मध्यम वर्ग के लिए है, सामान्य परिवारों के लिए है। तो घर घर इस बात को पहुंचाएंगे आप?
बिल्कुल पहुंचाएंगे सर। हम तो वहीं तीन दिन रुके ना हॉस्पिटल में सर, तो बेचारे बहुत लोग आए, सारी सुविधाएं उनको बताई, कार्ड होगा तो फ्री में हो जाएगा।
चलिए राजेश जी, आप अपने आप को स्वस्थ रखिए, थोड़ी शरीर की चिंता करिए, बच्चों की चिंता कीजिए और बहुत प्रगति कीजिए। मेरी बहुत शुभकामना है आपको।
साथियों, हमने राजेश जी की बातें सुनी। आइए अब हमारे साथ सुखदेवी जी जुड़ रही हैं। घुटनों की परेशानी ने उन्हें बहुत परेशान कर दिया था। आइए हम सुखदेवी जी से पहले उनके दुख की बात सुनते हैं और फिर सुख कैसे आया वो समझते हैं।
सुखदेवी जी नमस्ते, आप कहाँ से बोल रही हैं?
दाऊदपुरा से,
कहाँ पड़ता है ये?
मथुरा में।
मथुरा में। फिर तो सुखदेवी जी आपको नमस्ते भी कहना है और साथ साथ राधे राधे भी कहना होगा।
हाँ, राधे राधे।
अच्छा, हमें सुना कि आपको तकलीफ हुई थी, आपका कोई ऑपरेशन हुआ, जरा बताएंगे क्या बात है?
हाँ, मेरा घुटना खराब हो गया था तो ऑपरेशन हुआ है मेरा प्रयाग हॉस्पिटल में।
आपकी आयु कितनी है सुखदेवी जी?
उम्र चालीस साल।
चालीस साल। और सुखदेव नाम, और सुखदेवी को बीमारी हो गई?
हम्म। बीमारी तो मुझे पंद्रह सोलह साल से लग गई।
अरे बाप रे, इतनी छोटी आयु में घुटने आपके खराब हो गए?
वो गठिया बाई बोलते हैं जो जोड़ों में दर्द थे, क्या कहते हैं, घुटना खराब हो गई।
तो सोलह साल से चालीस साल की उम्र तक आपने इसका इलाज ही नहीं करवाया?
नहीं करवाया था, दर्द की दवाई खाते रहे, छोटे मोटे डॉक्टरों ने पे देसी दवाई वैसी दवाई थैला छाप डॉक्टरों ने पे उनसे घुटना चलवे पे ही खराब हो गई। एक, एक दो किलोमीटर पैदल चली मैं तो घुटना खराब हो गई मेरी।
तो सुखदेव जी, ऑपरेशन का विचार कैसे आया? उसके पैसों का क्या प्रबंध किया, कैसे बना ये सब?
मैंने वो आयुष्मान कार्ड से इलाज करवाया है मैंने।
तो आपको आयुष्मान कार्ड मिल गया था?
हाँ।
और आयुष्मान कार्ड से गरीबों को मुफ्त में उपचार होता है, पता था?
स्कूल में मीटिंग हो रही थी, वहाँ से हमारे पति को पता चला तो कार्ड बनवाया मेरे नाम से, फिर इलाज करवाया कार्ड से और मैंने कोई पैसा नहीं लगाया, कार्ड से ये इलाज हुआ है मेरा, खूब बढ़िया इलाज हो गया है।
हाँ। अच्छा, डॉक्टर ने पहले अगर कार्ड न होता तो कितना खर्चा बताते थे?
ढाई लाख रुपए, तीन लाख रुपए, छह सात साल से पड़ी हूँ खाट में। जी कहती थी ये भगवान मुझे ले ले तू, मुझे नहीं जीना।
छह सात साल से खाट में थी? बाप रे बाप।
हाँ, बिल्कुल उठा बैठा नहीं जाते, बच्चे बैठाते।
ओहो। तो अभी आपका घुटना पहले से अच्छा हुआ है?
खूब घूमती हूँ फिरती हूँ, किचन का काम करती हूँ, घर का काम करती हूँ, बच्चों को खाना बना के देती हूँ।
तो मतलब आयुष्मान भारत का कार्ड आपको सचमुच में आयुष्मान बना दिया।
बहुत बहुत धन्यवाद, आपकी योजना की वजह से ठीक हो गई, अपने पैरों पर खड़ी हो गई।
तब तो बच्चों को भी आनंद आता होगा।
हाँ जी, बच्चों को तो बहुत ही परेशानी होती थी, अब माँ परेशान है तो बच्चा भी परेशान है।
देखिए, हमारे जीवन में सबसे बड़ा सुख हमारा स्वास्थ्य ही होता है। ये सुखी जीवन सबको मिले, यही आयुष्मान भारत की भावना है। चलिए सुखदेवी जी, मेरी आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। फिर से एक बार आपको राधे राधे।
राधे राधे, नमस्ते।
मेरे प्यारे हमवतनों, नौजवानों से मालामाल हर मुल्क में तीन चीजें बहुत मायने रखती हैं। अब वही तो कभी-कभी नौजवान की सच्ची पहचान बन जाती है। पहली चीज है आइडियाज और इनोवेशन, दूसरी है चैलेंज कबूल करने का जज्बा और तीसरी है can do spirit, यानी किसी भी काम को पूरा करने की जिद, चाहे हालात कितने भी मुखालिफ क्यों ना हों। जब ये तीनों चीजें आपस में मिलती हैं तो हैरत अंगेज नताइज मिलते हैं, मुआज़े हो जाते हैं। आजकल हम चारों तरफ सुनते हैं स्टार्टअप, स्टार्टअप, स्टार्टअप। सही बात है, ये स्टार्टअप का ज़माना है और ये भी सही है कि स्टार्टअप की दुनिया में आज भारत दुनिया में एक तरह से क़यादत कर रहा है। साल दर साल स्टार्टअप को रिकॉर्ड सरमायाकारी मिल रही है। ये शोबा बहुत तेज़ रफ्तार से आगे बढ़ रहा है। यहाँ तक कि मुल्क के छोटे-छोटे शहरों में भी स्टार्टअप की पहुंच बढ़ी है। आजकल यूनिकॉर्न लफ्ज़ खूब मौज़ू बहस है। आप सबने इसके बारे में सुना होगा। यूनिकॉर्न एक ऐसा स्टार्टअप होता है जिसका वैल्यूएशन कम से कम एक बिलियन डॉलर होता है, यानी करीब करीब सात हजार करोड़ रुपए से ज्यादा। साथियों, साल 2015 तक मुल्क में बमुश्किल नौ या दस यूनिकॉर्न्स हुआ करते थे। आपको ये जानकर बेहद खुशी होगी कि अब यूनिकॉर्न्स की दुनिया में भी भारत तेज उड़ान भर रहा है।
एक रिपोर्ट के मुताबिक इसी साल एक बड़ा बदलाव आया है। सिर्फ 10 महीनों में ही भारत में हर 10 दिन में एक यूनिकॉर्न बना है। ये इसलिए भी बड़ी बात है क्योंकि हमारे नौजवानों ने ये कामयाबी कोरोना वबा के दौरान हासिल की है। आज भारत में 70 से ज़्यादा यूनिकॉर्न्स हो चुके हैं, यानी 70 से ज़्यादा स्टार्टअप ऐसे हैं जो एक बिलियन से ज़्यादा के वैल्यूएशन को पार कर गए हैं। साथियों, स्टार्टअप की कामयाबी के सबब हर किसी का इस पर ध्यान गया है और जिस तरह से मुल्क से, बैरून मुल्क से सरमायाकारों से इसे हिमायत मिल रही है, शायद कुछ साल पहले इसका कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता था। साथियों, स्टार्टअप के ज़रिए हिंदुस्तानी नौजवान ग्लोबल प्रॉब्लम्स के हल में भी अपना तआवुन दे रहे हैं। आज हम एक नौजवान मयूर पाटिल से बात करेंगे। उन्होंने अपने दोस्तों के साथ मिलकर पॉल्यूशन की प्रॉब्लम का सॉल्यूशन देने की कोशिश की है।
मयूर जी नमस्ते।
नमस्ते सर जी।
मयूर जी आप कैसे हैं?
बस बढ़िया सर, आप कैसे हो?
मैं बहुत प्रसन्न हूँ। अच्छा मुझे बताइए कि आज आप कुछ स्टार्टअप की दुनिया में हैं और वेस्ट में से बेस्ट भी कर रहे हैं, एनवायरनमेंट का भी कर रहे हैं।
हाँ जी। हाँ जी।
थोड़ा मुझे अपने बारे में बताइए, कि काम के बारे में बताइए और इस काम के पीछे आपको विचार कहाँ से आया?
तो जब कॉलेज में था तभी मेरे पास मोटरसाइकिल था जिसका माइलेज बहुत कम था और एमिशन बहुत ज़्यादा था।
हम्म
वो टू स्ट्रोक मोटरसाइकिल था। तो एमिशन कम करने के लिए और उसका माइलेज थोड़ा बढ़ाने के लिए मैंने कोशिश चालू किया था कुछ 2011-12 में, और उसका मैंने करीब करीब 62 किलोमीटर पर लीटर तक माइलेज बढ़ा दिया था। तो वहाँ से मुझे ये प्रेरणा मिली कि कुछ ऐसा चीज़ बनाएं जो मास प्रोडक्शन कर सकते हैं तो बाकी बहुत सारे लोगों को उसका फायदा होगा। सो 2017-18 में हम लोगों ने उसका टेक्नोलॉजी डेवलप किया और रीजनल ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन में हम लोगों ने 10 बसेस में वो यूज़ किया उसका रिजल्ट चेक करने के लिए, और करीब करीब हम लोगों ने उसका 40% एमिशन उसका कम कर दिया बसेस में।
हम्म। अब ये टेक्नोलॉजी जो आपने खोजी है उसका पेटेंट वगैरह करवा लिया?
हाँ जी, पेटेंट हो गया। ये साल में ही हमें पेटेंट ग्रांट होके आ गया।
और आगे इसको बढ़ाने का क्या प्लान है आपका, किस प्रकार से कर रहे हैं? जैसे बस का रिजल्ट आ गया, उसके भी सारी चीजें बाहर आ गई होगी, तो आगे क्या सोच रहे हैं?
सर, स्टार्टअप इंडिया के अंदर नीति आयोग से अटल न्यू इंडिया चैलेंज जो है वहाँ से हमें ग्रांट मिला और वो ग्रांट के बेसिस पे हम लोगों ने अभी फैक्ट्री चालू किया जहाँ पे हम एयर फिल्टर्स का मैन्युफैक्चरिंग कर सकते हैं।
तो भारत सरकार की तरफ से कितना ग्रांट मिला आपको?
90 लैक्स।
90 लैक्स। और उससे आपका काम चल गया?
हाँ जी। हाँ, अभी तो चालू हो गया है, प्रोसेस में है।
हम्म। आप कितने दोस्त मिलकर के कर रहे हैं सब?
हम लोग चार लोग हैं सर।
और चारों पहले साथ में ही पढ़ते थे और उसी में से आपको एक विचार आया आगे बढ़ने का?
हाँ जी, हाँ जी, हम कॉलेज में ही थे, तो कॉलेज में हम लोगों ने ये सब सोचा और ये मेरा आइडिया था कि मेरा मोटरसाइकिल का एटलीस्ट पॉल्यूशन कम हो जाए और माइलेज बढ़ जाए।
अच्छा, पॉल्यूशन कम करते हैं, माइलेज बढ़ाते हैं, तो एवरेज खर्च कितना बचता होगा?
सर, मोटरसाइकिल पे हम लोगों ने टेस्ट किया, उसका माइलेज होता 25 किलोमीटर्स पर लीटर, वो हम लोगों ने बढ़ा दिया 39 किलोमीटर्स पर लीटर।
तो करीब करीब 14 किलोमीटर का फायदा हुआ और उसमें से 40% का कार्बन एमिशंस कम हो गया। और जब बसेस पे किया रीजनल ट्रांसपोर्ट कॉर्पोरेशन में, तो वहाँ पे 10% फ्यूल एफिशिएंसी इंक्रीज हुआ और उसमें भी 35-40% एमिशंस कम हो गया।
मयूर, मुझे अच्छा लगा आपसे बात करके और आपके साथियों को भी मेरी तरफ से बधाई दीजिए कि कॉलेज लाइफ में खुद की जो समस्या थी उस समस्या का समाधान भी आपने खोजा और अब उस समाधान में से जो रास्ता चुना उसने पर्यावरण की समस्या को एड्रेस करने के लिए आपने बीड़ा उठाया। और ये हमारे देश के युवाओं का ये सामर्थ्य ही है कि कोई भी बड़ी चुनौती उठा लेते हैं और रास्ते खोज रहे हैं। मेरी तरफ से आपको बहुत शुभकामनाएं हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you sir, thank you.
साथियों, कुछ सालों पहले अगर कोई कहता था कि वो बिजनेस करना चाहता है या एक कोई नई कंपनी शुरू करना चाहता है, तब घर के बड़े बुजुर्ग का जवाब होता था कि तुम नौकरी क्यों नहीं करना चाहते, नौकरी करो ना भाई। अरे नौकरी में सिक्योरिटी होती है, सैलरी होती है, झंझट भी कम होती है। लेकिन आज अगर कोई अपनी कंपनी शुरू करना चाहता है तो उसके आसपास के सभी लोग बहुत पुरजोश होते हैं और उसमें उसका पूरा सपोर्ट भी करते हैं। साथियों, भारत की ग्रोथ स्टोरी का ये टर्निंग पॉइंट है, जहाँ अब लोग सिर्फ जॉब सीकर बनने का ख्वाब नहीं देख रहे हैं, बल्कि जॉब क्रिएटर्स भी बन रहे हैं। इससे आलमी स्टेज पर हिंदुस्तान की हालत और मजबूत बनेगी। मेरे प्यारे हमवतनों, आज Mann Ki Baat में हमने अमृत महोत्सव की बात की। अमृत अहद में कैसे हमारे हमवतन नए नए अज़ाइम को पूरा कर रहे हैं, इसकी गुफ्तगू की और साथ ही दिसंबर महीने में फौज की बहादुरी से मुतालिक मवाक़े का भी जिक्र किया। दिसंबर महीने में ही एक और बड़ा दिन हमारे सामने आता है जिससे हम तरगीब लेते हैं। ये दिन है 6 दिसंबर को बाबा साहेब अंबेडकर का यौम वफ़ात। बाबा साहब ने अपनी पूरी ज़िंदगी मुल्क और समाज के लिए अपने फ़राइज़ की अदायगी के लिए वक्फ़ की थी। हम अहले वतन ये कभी ना भूलें कि हमारे आइन की भी रूह, हमारा आइन हम सभी हम वतनों से अपने अपने फ़राइज़ की अदायगी की उम्मीद करता है। तो आइए हम भी अहद करें कि अमृत महोत्सव में हम फ़राइज़ को पूरी ईमानदारी से अदा करने की कोशिश करेंगे। यही बाबा साहब के लिए हमारा सच्चा खिराज अकीदत होगा। साथियों, अब हम दिसंबर महीने में दाखिल हो रहे हैं। फितरी है अगली Mann Ki Baat 2021 की इस साल की आखिरी Mann Ki Baat होगी। 2022 में फिर से सफ़र शुरू करेंगे और मैं हाँ आपसे ढेर सारे मशवरों की तवक्को करता ही रहता हूँ, करता रहूँगा। आप इस साल को कैसे विदा कर रहे हैं, नए साल में क्या कुछ करने वाले हैं, ये भी ज़रूर बताइए। और हाँ, ये कभी मत भूलना, कोरोना अभी गया नहीं है। एहतियात बरतना हम सब की जिम्मेदारी है। बहुत बहुत शुक्रिया।